नमस्कार, आदाब। NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं हूं अदिति। आइए एक नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। जेपीसी में निजी डेटा सुरक्षा कानून को मंजूरी, संसद में होगा पेश। Lucknow Mahapanchayat में टिकैत का ऐलान, जारी रहेगा आंदोलन। जनजातीय गौरव सप्ताह में करोड़ों खर्च, लेकिन आदिवासियों को क्या मिला? हरियाणा के गांव में आजादी के 75 साल बाद भी दलितों के साथ भेदभाव। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में करीब 10 महीने के बाद 8000 से कम नए मामले। संयुक्त संसदीय समिति यानी जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने आज पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल 2019 पर बैठक की। इस बैठक में समिति ने इस बिल पर जॉइंट कमेटी की मसौदा रिपोर्ट को बहुमत के साथ अंतिम रूप दे दिया है। उम्मीद है कि इस विधेयक को जल्द ही संसद के आने वाले विंटर सेशन में पेश किया जाएगा, लेकिन विपक्ष इससे सहमत नहीं है। कांग्रेस के 4, टीएमसी के 2 और बीजेडी के 1 सांसद ने समिति की रिपोर्ट से असहमति जताई है। तीन कृषि कानूनों की वापसी को आंदोलन कर रहे किसान पहली जीत मना रहे हैं और अब किसानों ने आगे की योजना बनाते हुए MSP कानून, शहीद किसानों को मुआवजा और शहीद स्मारक, लखीमपुर हिंसा में दोषियों को सजा की मांग के साथ आंदोलन जारी रखने का फैसला किया है। 22 नवंबर को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में हुई किसान Mahapanchayat में संयुक्त किसान मोर्चा के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait ने ये सभी मांगे सामने रखते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi किसानों को बांटने की कोशिश कर रहे हैं। किसान लगातार कह रहे हैं कि टीवी पर ऐलान करने से कानून वापस नहीं होते, बल्कि कानूनों को वैसे ही वापस किया जाता है जैसे वे बनाए गए थे, यानी संसद के सत्र में। जनजातीय गौरव सप्ताह के समापन में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंडला में टोकन के रूप में आदिवासियों को वन अधिकार पट्टे प्रदान किए। उन्होंने आदिवासियों को यह संदेश देने की कोशिश की कि भाजपा ही एकमात्र ऐसी पार्टी है जो उन लोगों के भले के लिए सोचती है। लेकिन बात तो दस हजार से अधिक वन ग्रामों में वन अधिकार मान्यता कानून की हुई थी, जिसमें सामुदायिक वन संसाधनों के अधिकार पत्र आदिवासियों को मिल जाने थे। और अगर व्यक्तिगत पट्टे की बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट में मध्य प्रदेश के तीन लाख साठ हजार आदिवासियों के दावे लंबित हैं। प्रदेश के आदिवासियों के लिए सवाल बरकरार है कि करोड़ों खर्च कर यह जो सम्मेलन किया गया, क्या वह भाजपा के एजेंडे का हिस्सा भर था, क्योंकि आदिवासियों को तो कुछ मिला ही नहीं। यह पूरी रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। हरियाणा के Rohtak जिले के ककराना गांव में Dalit वर्ग के लोगों को आज़ादी के 75 साल के बाद भी सामाजिक न्याय का बुनियादी अंश भी नहीं मिला है। गांव के लोगों को हर रोज जाति के आधार पर सामाजिक बहिष्कार का सामना करना पड़ता है। मंदिर में प्रवेश से लेकर नल एवं कुएं में पानी भरने तक की अनुमति नहीं है।
मामले को लेकर गांव में ब्राह्मण समुदाय एवं Dalit समुदाय के लोगों के बीच तनातनी बरकरार है। गांव के Dalit वर्ग के लोगों का कहना है कि ब्राह्मण समाज के खेतों एवं अन्य जगह पर लगे नल से Dalit वर्ग के लोगों को पानी भरने की अनुमति नहीं है। यदि कोई व्यक्ति नल से पानी भरता है तो उसे रोक दिया जाता है तथा हिदायत दी जाती है कि वह अगली बार उस नल से पानी भरने की हिमाकत भी ना करे। यह पूरी ग्राउंड रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। और आखिर में कोरोना अपडेट। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 23 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश भर में करीब 10 महीने के बाद कोरोना के 8000 से कम नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन 24 घंटे में 236 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 12,200 मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और एक्टिव मामलों में करीब 5000 मामले कम हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 117 करोड़ से ज़्यादा डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बहत्तर लाख नब्बे हज़ार से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटे में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.newsclick.in पर जाएं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।